हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने वाला हूँ Chinese wooden liner brush के बारे में, जो कि काफ़ी यूज़फुल होता है watercolour painting के लिए। कुछ लोग मे भी इस ब्रश के बारे में जानते होंगे, बट कुछ लोग को नहीं भी मालूम होगा। सो आज मैंने आप लोग के लिए एक वीडियो बनाई जिसमें कि आप लोग एक liner brush के बारे में जान पाओ कि उसका क्या रोल होता है watercolour painting से रिलेटेड, और ये बहुत सारी इसकी टेक्निक्स के बारे में बताऊंगा और इसकी क्या क्वालिटीज़ होती हैं उसके बारे में मैं आप लोग को गाइड करूँगा। तो अभी आप देख सकते हो कि मेरे हाथ में एक वुडन ब्रश है, Chinese wooden liner brush है, जो कि मेरे ही ब्रांड का है, शशांक नाम आपको दिख रहा होगा इसमें। और अभी मैं इसमें आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या क्वालिटीज़ हैं। एंड the best part इस ब्रश का ये है कि आप इसका हैंडल देख सकते हो, कितना ही ईजी है आपको इसको होल्ड करना। और जिसमें हेयर यूज़ किया गया वो नेचुरल हेयर है, तो ऑलमोस्ट ये ब्लैक कलर में ही है, वुडन में। तो अभी इसको यूज़ कैसे करेंगे उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही अच्छा ब्रश है, इसके थ्रू आप काफ़ी सारी चीज़ें को मतलब बना सकते हो। अगर एक ही ब्रश से आप बहुत सारी चीज़ों को आप क्रिएट कर सकते हो। सो अभी हम ट्राई करके देखेंगे, then इसके बारे में फिर मैं आपको गाइड करूँगा। ओके, सो अभी आप कोई भी कलर मतलब मैं ले रहा हूँ, और अभी मैं कोई भी मतलब कलर पिक कर लेता हूँ। जैसे मान लो मैंने ग्रीन ले लिया, विरिडियन ग्रीन। सो अभी मैं इसको ट्राई करके दिखाता हूँ कि कितना बेस्ट होता है इससे बनाना काम। ओके, और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बहुत ही फाइन लाइन की। आप देख सकते हो कितनी फाइन लाइन आप ड्रॉ कर सकते हो। इससे थोड़ी सी थिक लाइन मैं दिखाता हूँ। देखो बात क्या होती है, बात ये होती है कि हम 10 ब्रश से काम करना अच्छा है कि एक ब्रश हमारे काफ़ी यूज़फुल हो, समझे। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो अभी मैं दिखाता हूँ इस तरीके से और एक लाइन ड्रॉ करके। एक चीज़ ये भी है कि आप ट्राई कैसे कर रहे हो ये भी मैटर करता है, और सबका अपना अपना एक पार्ट होता है ब्रश को होल्ड करने का, ये भी एक ये चीज़ मैटर करती है। तो वो आप जब तक पहले चीज़ ट्राई नहीं करोगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगा उसको यूज़ कैसे करना है। और काफ़ी फाइन स्ट्रोक्स आते हैं इससे। कलर तो अब ऐसा कोई मैं painting नहीं बता रहा हूँ आपको, कलर तो आप कोई भी ले लो तो कोई दिक्कत नहीं है। आप नॉर्मली किस तरीके मतलब बहुत ही फाइन लाइन आप ऐसे देख सकते हो, बहुत ही हल्की सी दिख रही होगी आपको लाइन। और इसको मैं और फाइन कर देता हूँ, मतलब मीन्स और थोड़ी सी थिक लाइन कर देता हूँ। धीरे धीरे करके आप देख सकते हो उसका इफेक्ट। इतने से तो देख के आपको समझ में आ ही गया होगा कि हम इस ब्रश से क्या क्या कर सकते हैं, यानी कि मल्टीपर्पज़ आप वर्क कर सकते हो इस ब्रश से। और ऑलमोस्ट मैं एक बार में दिखा सकता हूँ कि कितना कितना बढ़िया फील आ रहा है। इतना तो आप लोग क्लियर हो गया कि अगर आपको फाइन स्ट्रोक्स देने या कोई भी फाइन वर्क करना है तो आप इस ब्रश की हेल्प से कर सकते हो। कोई भी एक लाइनर पार्ट, एक लाइन, बहुत ही फाइन लाइन आप इसके थ्रू कर सकते हो। और बहुत सारे आर्टिस्ट ब्रश को यूज़ करते भी हैं, थोड़ा प्रोफेशनल ब्रश होता है। और मैं तो बोलता हूँ आप ट्राई कीजिएगा इस चीज़ को। ये मेरे ही ब्रांड का है, तो इसका जो परचेज़ लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, जहां से आप इजीली परचेज़ कर सकते हो ब्रश को। मैं डिस्क्रिप्शन में इस ब्रश का लिंक ऐड कर दूंगा, तो आप जाके देख लीजिएगा। अभी और कुछ भी ट्राई करके हम देखते हैं। मान लो चलो स्मॉल सा एक ट्री बनाते हैं। ओके, थोड़ा स्मॉल सा एक ट्री बना के देखते हैं। अभी देखो ट्री बनाने के लिए मैं थोड़ा डिफरेंट वे में यूज़ करूँगा। देखो इस तरीके से कितना बढ़िया इफेक्ट आ रहा है, आपको देखने में भी अच्छा लगेगा। यानी कि आप मतलब एटलीस्ट अपने हिसाब से काम कर सकते हो। आप ये नहीं बोल सकते हो कि हाँ ये यूज़फुल नहीं है, वो आपको खुद ही, मैं तभी मैं आपको काम करके दिखा रहा हूँ इससे कि कितना अच्छा इफेक्ट आ रहा है इससे। इस तरीके से आप फील देख सकते हो, कितना बढ़िया इफेक्ट। और अब वही है कि देखो मैं तो काफ़ी टाइम से काम कर रहा हूँ watercolour painting में, तो मेरे हाथ के स्ट्रोक्स और आपके स्ट्रोक्स में थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट ऑफ कोर्स हो गई, ठीक है। बस ये है कि मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे काम करना है और क्या क्या तरीके होते हैं इस ब्रश को यूज़ करने के। थोड़ा और डार्क अप्लाई कर रहा हूँ कलर शेड। तो इतने से देख के समझ में आ गया। लाइन चलो एक वो अलग चीज़ होगी, लेकिन इसके थ्रू आप ट्री बना सकते हो। मीन्स मेन ये है कि वो आपके यूज़ करने पर भी है। चलो मैं अगर आपको दो चीज़ बताऊंगा तो आप तीसरा रास्ता खुद ही खोज लोगे कि हाँ इससे हम ये भी कर सकते हैं। इस बात से आप मेरी उम्मीद करता हूँ एग्री करोगे। और ऐसे कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में जा करके आप पूछ सकते हो इस ब्रश के बारे में, इसकी क्वालिटीज़। इसलिए मैं इसको आपको करके एक ट्राई करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग का मेरे पास कमेंट आया था कि इसको हम कैसे यूज़ करना है, किस तरीके से, इसलिए मैं आप लोग के लिए एक वीडियो बना रहा हूँ। आप देख सकते हो कितना बढ़िया इफेक्ट आ रहा है इसके थ्रू। और बाकी देखो ये आपके यूज़ करने पर भी है। उम्मीद करता हूँ इतने से देख के समझ में आ गया होगा आप लोग को कि इससे आप क्या क्या क्रिएट कर सकते हो। अब देखो आपका माइंड खुल रहा होगा, ओपन थोड़ा हो रहा होगा कि हाँ इस चीज़ से हम ये भी क्रिएट कर सकते हैं या इसके थ्रू हम और कुछ भी बना सकते हैं। चलो हम फिगर, चलो ये तो ट्री का पार्ट होगा, ट्री में डिटेलिंग तो मैं कितनी भी करता हूँ वो तो एक अलग की बात हो गई, वो तो एक बात का काम है, ठीक है। थोड़ा इसको और वैसे थोड़ा हल्का सा फाइनलाइज कर लेता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो इस छोटे से ब्रश, liner brush से आप कितना बड़ा ट्री बना सकते हो।
और ये ब्रश आपको अमेज़ॉन पे ईजिली अवेलेबल होगा। इसका मैंने लिंक तो मैंने आपको बोल ही रखा है कि डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगा, तो आप देख लीजिएगा। जैसा अगर आपको लगता है तो आप परचेज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो मतलब ये तो ऐसे ही मैं नॉर्मल इसको छोड़ रहा हूँ, ये तो फिर वो एक बात का पार्ट हो गया। तो अभी हम बात कर लेते हैं फिगर्स के बारे में। अभी फिगर्स कैसे बनता है वो भी आप देख लीजिए किस तरीके से। तो अभी नॉर्मली मैं स्कारलेट रेड ले रहा हूँ, क्योंकि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या होती है, जैसे कि बहुत सारे लोग चलो ऑनलाइन ब्रश परचेज़ तो कर लेते हैं, लेकिन उनको यूज़ करना नहीं आता है कैसे यूज़ करना है। बाकी देखो वो तो एक कहने की बात हो गई कि हाँ चलो हमने ब्रश खरीद लिया उसको तो हम फिर यूज़ कर ही लेंगे अपने हिसाब से, वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन उसका एक सही मेथड भी होता है कि आप किस तरीके से, चलो हम नॉर्मली कुछ राउंड ब्रश होते हैं, कुछ मतलब राउंड ब्रश हो गया, फ्लैट ब्रश हो गया, हर ब्रश को यूज़ करने का अपना तरीका है। और बाकी मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जो मैं बोल रहा हूँ आपको वैसे ट्राई करना है। आपको लगता है कि आप इससे बेस्ट कर सकते हो, बिल्कुल करो, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एटलीस्ट उसका बेसिक पर्पस तो जान लो कि एटलीस्ट उसको ट्राई कैसे करते हैं। और हर ब्रश की बनावट का एक अलग ही एक खास मतलब एक डिफरेंस होता है उस चीज़ में। ऐसे मान लो मैं एक फिगर बना रहा हूँ, एक ह्यूमन फिगर, अभी देखिए कितना बढ़िया इफेक्ट निकल के आएगा। कोई भी आप सिंगल कलर ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इफेक्ट देख सकते हो कितना स्मूथली, कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। मतलब बहुत कुछ क्रिएट कर सकते हो। जैसे आपको ट्रीज़ की डिटेलिंग निकालनी है, अगर आपको ह्यूमन फिगर बनाना है वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। जैसे कभी कभी लैंडस्केप में हल्की सी ग्रास वाला फील दिखाना है तो आप वहाँ भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि इस तरीके से नॉर्मली अगर हल्की सी नॉर्मल इस तरीके से ग्रास देखो, मतलब तरीके बहुत सारे हैं। अब वही है आपके यूज़ करने पे। वही मैंने क्या बोला, अगर मैं आपको चार चीज़ बताऊंगा तो पांचवा आपके पास रास्ता खुद ही निकल के आ जाएगा। चलो इसको तो, इससे तो हम ये भी कर सकते हैं ना, लो, मतलब आप चीज़ों कैसे भी ईजिली ड्रॉ कर सकते हो। अब क्या कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। चलो एक डिफरेंट शेड में बना लेते हैं, एक और फिगर बनाता हूँ। लो आपकी फिगर और ट्री की क्लास भी हो गई यहीं पे, मतलब छोटा सा पार्ट हो गया उसका। अभी देखो इस तरीके से। अभी ऐसा नहीं कि कोई डर बैठा है क्या कैसे बनेगा, बस ईजिली बना दिया मैंने उस चीज़ को। ये बात काम करना आ जाता है, चीज़ें अपने आप बनती जाती हैं।
अभी देखो इस चीज़ को, इतना सबको समझ में आ ही गया है कि ये ब्रश क्या क्या कमाल कर सकता है, इतना तो आप देख के समझ ही गए होगे, काफ़ी अच्छा है। और एक चीज़ मैं हमेशा अपने स्टूडेंट से यही बोलता हूँ कि प्लीज़ ब्रश को यूज़ करने के बाद अच्छे से नॉर्मल वाटर से भी आप क्लीन करके रख सकते हो, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि ब्रश के हेयर में फंगस टाइप की जम जाती है, वो ब्रश के हेयर को ख़राब कर देती है, तो बहुत ही उसे मॉइस्चर आ जाता है ना, प्रॉब्लम ये होती है। अभी जैसे मेरे पास एक कैप है, चाहो तो आप इसको ओपन कर सकते हो, ठीक है, तो कैप में ऊपर आप इसको कट करके जिससे कि एटलीस्ट उसको एयर मिलती है, जिससे कि वो ईजिली ड्राई हो सके। कुछ लोग क्या करते हैं, ब्रश को क्लीन कर लिया लेकिन उसको ब्रश होल्डर में रख लेते हैं, ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, वो ब्रश गीला होता है, इसकी वजह से उसके हेयर ख़राब होने के चांसेस होते हैं। मैं नहीं कह रहा हूँ हो ही जाता, होने मतलब ख़राब होने के चांसेस होते हैं, डिपेंड करता है वेदर पे, ठीक है। तो प्लीज़, क्योंकि ब्रश काफ़ी कॉस्टली आते हैं। और हाँ, एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे लोग का ये क्वेश्चन है कि ब्रश इतने कॉस्टली क्यों होते हैं। अगर हम सिंथेटिक उस हेयर को हटा ही दें वो तो चलो नॉर्मल बात हो गई, लेकिन जो थोड़ा सा प्रोफेशनल ब्रशेज़ होते हैं वो इतने कॉस्टली क्यों होते हैं। तो देखिए, हर ब्रांड का अपना, देखिए ब्रांड का नेम भी होता है एक, तो वो भी मैटर करता है, और जो हैंडमेड चीज़ें होती हैं उसकी वैल्यू अलग ही होती है, चाहे वो कुछ भी किसी भी चीज़ से रिलेट क्यों ना करते हो, चाहे वो आपका बैग हो या आपकी ड्रेस हो या ब्रशेस की बात कर रहा हूँ, तो उसके कॉस्ट थोड़ी हाई होती है क्योंकि हैंडमेड होता है, ठीक है, नेचुरल हेयर होता है, और डिपेंड करता है हर चीज़ पे टैक्स लगता है। ऐसा नहीं कि मैंने ब्रश लिया, हर चीज़ पे टैक्स लगता है, आपको टैक्स देना ही पड़ता है, इसकी वजह से ब्रश की कॉस्ट ऑलमोस्ट बढ़ ही जाती है। और अगर आप उसको ऑनलाइन बेचते हो तो हर चीज़ ना कहीं ना कहीं कॉस्ट घूम फिर के उसमें ऐड हो ही जाती है, जिसकी वजह से मार्केट पे आने पर ब्रश की कॉस्ट ऑलमोस्ट बढ़ जाती है। तो ये तो आप जो सीनियर हैं वो तो जानते ही होंगे अच्छे से कि इतनी कॉस्ट क्यों होती है। तो इसका रीज़न ये भी होता है कि ब्रश इतने हाई प्राइस में बिकते हैं। बट मेरे हिसाब से जो मेरे को लगता है कि अगर एक बार आप इन्वेस्ट कर दो वो लाइफ टाइम तो चलता ही है। हाँ, ये है कि वो आपके यूज़ करने पे भी है, अब ख़राब करने को तो आप एक दिन में भी ख़राब कर सकते हो, बाकी यूज़ करने पे तो आप पूरे पूरे लाइफ टाइम तक भी यूज़ कर ही सकते हो। तो वो सारी चीज़ें हैं। और बाकी देखिए सबका अपना अपना यूज़ करने का है, वो तो मैं अपने हिसाब से यूज़ करता हूँ, आप अपने हिसाब से यूज़ करते होगे ब्रश को, वो तो आप पे डिपेंड करती हैं चीज़ें। अब जैसे हम ग्रास की बात करते हैं, नॉर्मली देखो इस तरीके से आप कितना बढ़िया फील निकाल सकते हो उससे, मतलब बहुत सारी चीज़ें आप इसके थ्रू कर सकते हो काम। इस ब्रश से रिलेटेड इसका वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही था कि मैं आपको इस लाइनर ब्रश के बारे में बता पाऊँ कि एक्चुअल में इसको हम यूज़ कैसे करते हैं, खासकर क्योंकि बहुत सारे लोग के मेरे पास मैसेज आया था कि इसका यूज़ क्या है, क्या ख़रीदने कोई फ़ायदा होगा। तो अभी अब मैं कुछ बोलूँगा नहीं, आप खुद ही देख सकते हो इसे क्या मतलब बेनिफिट्स हैं इस चीज़ के। तो इस चीज़ को आप देखो, सबको फील तो दिख ही रहा होगा। नॉर्मली जैसे कि अगर आपको जैसे कि बैम्बू स्टिक वाला फील दिखाना है नॉर्मली, मतलब तरीके बहुत सारे हैं करने के। अभी आप देख सकते हो इस चीज़ को, मतलब वही है ना कि फाइन स्ट्रोक्स भी आ जाएंगे और अपने आप बढ़िया फील निकल के आ जाएगा। देखो कितना अच्छा इफेक्ट आ रहा है। जो लोग परचेज़ करेंगे ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि मेरे हिसाब से वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, ऐसा नहीं कि आपको बार बार ख़रीदना है। अभी आप देख सकते हो, मतलब इसलिए मैं देखो, एक होता है कि बोल के बताना, अपनी तारीफ़ करना, वो एक अलग बात होती है। एक चीज़ उससे करके दिखाना कि एक्चुअल में वो चीज़ है भी नहीं, किसी ऐसे ही हवा में आप बातें मार रहे हो, ऐसा भी ना हो, ठीक है। इसीलिए मैं आपको करके दिखा रहा हूँ कि आपको इसको एटलीस्ट समझ में तो आ जाएगा कि हाँ इससे क्या क्या हम काम कर सकते हैं। और बाकी देखो, अब आप कैसा काम करते हो मुझे नहीं पता, लेकिन यह है कि एक बार ट्राई करने पे आप एक के दो रास्ते आप खोज सकते हो। तो इसको ट्राई करके देखिएगा। और मुझे जो लोग भी परचेज़ करते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके बताइएगा ज़रूर कि आपको ब्रश कैसा लगा, ठीक है। और अगर जैसे इस वीडियो को प्लीज़ अपने फ्रेंड लोगों से भी शेयर कीजिएगा, जो आर्टिस्ट फ्रेंड हैं आप उनसे भी शेयर कीजिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल subscribe नहीं किया है प्लीज़ subscribe कर दीजिएगा, जिससे कि आपको आगे भी इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहे। और अभी आने वाले टाइम में बहुत अच्छी चीज़ें मैं अपडेट करूँगा अपने Youtube चैनल पर, तो आपको उसके बारे में नॉलेज मिलती रहेगी। So thank you so much सभी को। और कोई भी दिक्कत होती है आप चाहो तो मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट कर सकते हो, 9559480989, क्योंकि मेरी ऑनलाइन क्लासेस भी होती हैं स्केचिंग एंड watercolour से रिलेटेड। तो अगर आपको लगता है कि कुछ आपको watercolour painting सीखनी है या अगर आपको कहते हैं स्केचिंग सीखनी है, तो आप इस नंबर मेरे को मैसेज कर लीजिएगा, मैं आपको इंक्वायरी दे दूँगा। ओके, तो ठीक है फिर, thank you so much. और जैसा भी लगा हो वीडियो आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा, और thank you so much and like भी कर दीजिएगा। Thank you, bye bye.